Hello friends, IAS Hindi YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। देखिए, इस बार का जो 66 bpsc mains हुआ है उसमें जो LSW optional का PAPER कंडक्ट कराया गया है आयोग की तरफ से, उसके उसके क्या क्वेश्चन आए हैं उसे हम यहाँ पे एक बार आपको दिखाना चाहते हैं। और अगर आपका कोई और ऑप्शनल है और आप PAPER चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उसे ज्वाइन कर लें। सभी ऑप्शनल के PAPER वहाँ पे अपलोड कर दिए गए हैं। आइए देखते हैं। देखिए, एग्ज़ाम में क्या होता है कि छः क्वेश्चन आपको करने होते हैं, बारह क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आते हैं। तो सेक्शन वन से भी तीन करने होते हैं, सेक्शन सेकंड से भी तीन करने होते हैं। टोटल आपको छः क्वेश्चन के आंसर देने होते हैं बिहार में। देखिए, क्वेश्चन नंबर वन क्या आया था। अगर हम सेक्शन वन के क्वेश्चन वन की बात करें तो भारत में श्रम कानून की उत्पत्ति को प्रभावित करने वाले कारकों को स्पष्ट करें, भारत में श्रम कानून के वर्गीकरण पर चर्चा करें। तो ये पहला क्वेश्चन एल एस डब्ल्यू से पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सेकंड सब पार्ट में डिवाइडेड है, देखते हैं क्या पूछा गया है। भारतीय संविधान में श्रम से संबंधित प्रावधानों की व्याख्या करें। क्या आपको लगता है कि ये प्रावधान भारत में विभिन्न श्रम समस्याओं को संभालने के लिए पर्याप्त हैं? टिप्पणी करें। सेकंड का सेकंड पार्ट अगर हम देखें, आईएलओ के चार स्तंभ नीति ढांचे पर चर्चा करें। क्या आपको लगता है कि यह नीति ढांचा कोविड नाइन्टीन संकट के सामाजिक आर्थिक प्रभाव से निपटने के लिए भी प्रभावी है? क्वेश्चन नंबर थर्ड भी सब पार्ट में डिवाइडेड है, इसे देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रम मानक क्या है, उपयुक्त उदाहरण के साथ समझाएं। बाल श्रम निषेध और विनियम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के मुख्य प्रावधानों की गंभीर रूप से जांच करें। दो हज़ार सोलह में इस कानून में हुए संशोधनों संशोधन के महत्वपूर्ण जोड़ क्या हैं? ये क्वेश्चन नंबर थर्ड था। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। दो हज़ार सत्रह के हालिया संशोधन के आलोक में मातृत्व लाभ अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की व्याख्या करें। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। दुकानों और स्थापना अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन के तहत स्थापना, निरीक्षण और दंड संबंधित प्रावधान क्या हैं, वर्णन करें। मजदूरी को परिभाषित करें। मजदूरी भुगतान अधिनियम उन्नीस सौ छत्तीस के प्रावधानों के तहत मजदूरी से अधिकृत कटौती पर चर्चा करें। क्वेश्चन नंबर सिक्स सब पार्ट में डिवाइडेड है, इसे देखते हैं। निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे टिप्पणियां लिखें। श्रम विधानों की समकालीन चुनौतियां, बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग की संरचना, और तीसरा है राष्ट्रीय बाल श्रम योजना परियोजना योजना। सेक्शन सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, औद्योगिक संबंधों के मुख्य पहलुओं पर चर्चा करें। भारत के संदर्भ में औद्योगिक संबंधों के सिद्धांतों और उनकी प्रासंगिकता की गंभीर रूप से जांच करें। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें अगर हम, सामाजिक सुरक्षा के प्रमुख तत्वों को स्पष्ट करें। कर्मचारियों की बीमा योजना की प्रभावशीलता पर टिप्पणी करें। क्वेश्चन नंबर नाइन सब पार्ट में डिवाइडेड है, एक बार देखते हैं। ट्रेड यूनियनों की अवधारणा और सामान्य विशेषताएं बताएं। सुलह क्या है, सुलह के विभिन्न तरीकों पर तरीकों पर चर्चा करें।
क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। जीविका बिहार में एक महत्वपूर्ण गरीबी उन्मूलन पहल है, इस पर टिप्पणी करें। जीविका के तहत सामाजिक विकास की पहलों पर चर्चा करें। क्वेश्चन नंबर टेन का बी पार्ट है, भारत में वैश्यावृत्ति के लिए करणीय कारकों की जांच करें। क्या भारत में वैश्यावृत्ति को वैध बनाना चाहिए? क्वेश्चन नंबर इलेवन सब पार्ट में डिवाइडेड है, आइए देखते हैं। निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणियां लिखें। पहला है मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना, दूसरा है समेकित बाल विकास सेवाएं आईसीडीएस योजना, और तीसरा पूछा गया है ग्यारहवें का तीसरा सब पार्ट है अनुसूचित जातियों अनुसूचित जनजातियों के लिए कल्याणकारी योजनाएं। बारहवीं का क्वेश्चन भी दो सब पार्ट में डिवाइडेड है। पहला देखते हैं, बिहार में हालिया शराबबंदी के उपायों के प्रभावों पर टिप्पणी लिख करें, और सेकंड है बेरोजगारी और उसके प्रकारों को परिभाषित करें। बिहार के ग्रामीण क्षेत्रों में हाल के कुछ रोजगार सृजन कार्यक्रमों के प्रभाव पर संक्षिप्त चर्चा करें। तो एलएसडब्ल्यू में इस बार के ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपका कोई भी ऑप्शनल हो, सभी ऑप्शनल के पेपर टेलीग्राम में ग्रुप में प्रोवाइड करा दिए गए हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। इन फ्यूचर जो भी हमारे पीडीएफ हैं, सभी करंट अफेयर और एमसीक्यू सीरीज़ के जो भी आएंगे, सभी इसी ग्रुप में प्रोवाइड किए जाएंगे, तो इसे ज्वाइन अवश्य करें। Thank you friends, keep watching, keep sharing.